तो चुनाव के दौरान ही प्रधानमंत्री मोदी और गृह मंत्री अमित शाह ने एनडीटीवी पर कहा था कि नतीजों के बाद बाजार में रिकॉर्ड तेजी उछाल और देखने को मिलेगा। exit poll के नतीजों के बाद मिल रहे संकेतों ने शेयर बाजार में बहार ला दी है। सेंसेक्स और निफ्टी में रिकॉर्ड उछाल आज देखा गया। कल आने वाले अंतिम नतीजों से पहले ही आज सेंसेक्स में करीब 2000 जबकि निफ्टी में करीब 600 अंकों की बढ़त देखी जा रही है। रुपया भी डॉलर के मुकाबले करीब 44 पैसे मजबूत होता दिखाई दिया है। बाजार के खुलते ही आज पावर ग्रिड शेयर में पाँच दशमलव चार चार फीसदी, एनटीपीसी में पाँच दशमलव दो एक फीसदी का उछाल देखने को मिला। मिड कैप में आरईसी लिमिटेड में सात दशमलव पाँच फीसदी की बढ़ोतरी हुई। इसके अलावा अडानी ग्रुप की शेयर बाजार में लिस्टेड सभी कंपनियों के शेयरों में ताबड़तोड़ तेजी देखने को मिली है। ग्रुप के सभी शेयरों में करीब पंद्रह फीसदी की बढ़त देखी गई है। तो शेयर बाजार के जो जानकार हैं उनके मुताबिक वो कौन-कौन से फैक्टर्स हैं, वो कौन-कौन सी वजह है जिनके चलते बाजार में ये तेज़ी दिख रही है, एक बार उस पर हम नज़र डाल लेते हैं कि क्या वजह रही है कि ये शेयर बाजार झूम उठा है। तो exit poll में जो सरकार की वापसी हो रही है ये सबसे बड़ी वजह इस वक्त मानी जा रही है, क्योंकि उसके बाद आज बाजार खुला है exit poll के आने के बाद और उसमें तेज़ी देखी गई। मजबूत सरकार और मजबूत नीतियाँ जो हैं वो एक फैक्टर है यहाँ पर बाजार में तेज़ी का। शुक्रवार को आरबीआई की जो मौद्रिक नीति है उसका भी एक असर जो है वो देखने को मिला है और चौथी तिमाही में जीडीपी की मजबूत वृद्धि जो है उसका भी असर शेयर बाजार पर देखने को मिला है। तो exit poll में मोदी सरकार की हैट्रिक की उम्मीद जो जगी है उसके बाद आज शेयर बाजार में रिकॉर्ड बना है। अदानी ग्रुप के शेयरों में भी जबरदस्त तेजी देखी गई है। 20 लाख करोड़ के करीब मार्केट कैप जो है वो हुआ है, 3 लाख करोड़ बढ़ा है market cap. Pre Hindenburg level पर जो है उस पर अब मार्केट कैप लौट आया है। रिपोर्ट के बाद 7 लाख करोड़ हो गया था मार्केट कैप। अदानी ग्रुप की सभी लिस्टेड कंपनियों में उछाल देखा गया है। अदानी पावर में सबसे ज़्यादा 15 फीसदी की तेज़ी देखी गई है। इसके अलावा अदानी ग्रीन के जो शेयर हैं उसमें भी 11 फीसदी की बढ़त दिखाई दी है। बावन हफ्तों के हाई लेवल पर अदानी ग्रीन के शेयर जो हैं वो पहुंचे हैं। इसके अलावा अदानी एंटरप्राइजेस का जो शेयर है वो छह दशमलव सात फीसदी की बढ़त उसमें दर्ज की गई है। तो ऑल टाइम हाई पर अदानी पोर्ट्स के जो शेयर हैं वो भी हैं और अदानी टोटल जो है उसमें, अदानी टोटल गैस जो है उसमें दस फीसदी की तेज़ी देखी गई है। और हमारे साथ दो खास मेहमान इस मुद्दे पर चर्चा करने के लिए जुड़ रहे हैं। जयंत कृष्णा है अर्थशास्त्री और नसीर सलीम है मैनेजिंग पार्टनर है फ्लेक्सी कैपिटल के। नसीर, पहले मैं आपके पास ही आऊँगी। ये जो मार्केट में हम जो मुस्कुराहट देख रहे हैं, ये जो बाहर देख रहे हैं, क्या वजह आप इसकी देख रहे हैं? क्योंकि मई के महीने में हमने देखा था एक चुनावी घबराहट थी जो बाजार को प्रभावित कर रही थी।
नमस्कार अदिति जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपने मुझे जोड़ा अपने शो में। देखिए, दो तीन चीजें मैं आपके सामने रखना चाहूँगा। जहाँ तक आपने बिल्कुल सही फरमाया, अप्रैल और मई के महीने में काफी घबराहट थी, क्योंकि जब एक इलेक्शन का इवेंट होता है, और ये अभी से नहीं, पिछले कई इलेक्शन से जो हम देख रहे हैं, एक प्रयास रहा है कि जब तक इलेक्शन रिजल्ट और exit poll का रिजल्ट सामने नहीं आता है तो एक मार्केट में घबराहट रहती है। घबराहट इसलिए रहती है अदिति जी क्योंकि हमें पता नहीं चलता कि किस तरफ, किस दिशा में आ, सरकारें बनेंगी, नहीं बन पाएंगी, और एक एम्बिग्विटी रहती है, घबराहट रहती है कि अगर स्टेबल गवर्नमेंट नहीं आई तो जो एक पॉलिसी रिफॉर्म या एक तरीके से आप बोलें जो एक स्टेबल गवर्नमेंट का एक आउटलुक जो होता है वो मार्केट में घबराहट पैदा करता है। अगर मार्केट को ये समझ में आएगा कि आगे की दिशा, आगे का रोड जो है बिल्कुल साफ क्लियर दिख रहा है और धुंधला नहीं है। मैं इसका उदाहरण एक आ, आ, मतलब जो ठंड के मौसम में जो आपको रोड पे अगर आप जा रहे हैं, ड्राइव कर रहे हो, एकदम से आपको कोहरा दिखता है तो आप घबरा जाएंगे, आप स्लो डाउन कर देंगे। और अगर बिल्कुल साफ दिखा तो आपका स्पीड बढ़ जाएगी और आपकी जो गति है उसमें और शक्ति आएगी। तो हमारा ये मानना है कि आज का जो exit poll का रिजल्ट जो आया एक जून में, उसका आज पूरा का पूरा इम्पैक्ट दिख रहा है मार्केट में, कैपिटल मार्केट में, चाहे वो सेंसेक्स हो या निफ्टी हो या कई दूसरे स्टॉक्स में बढ़ोतरी दिखने को मिल रही है। दूसरा पॉइंट हमारा ये मानना जाएगा, हमारा ये मानना है कि जो जीडीपी के हाल ही में रिजल्ट आए हैं पूरे देश भर में,
हम्म, हम्म।
एक बहुत पॉजिटिव ट्रेंड आपको सजेस्ट करता है। और जहां तक स्टेबल गवर्नमेंट की
जी नसीर, आपकी आवाज़ अभी हम तक नहीं पहुंच रही है। हम जयंत कृष्णा जी का रुख करेंगे। जयंत जी, यहाँ पर exit poll में हमने देखा कि मोदी सरकार की वापसी दिखाई गई है, उसका शेयर बाजार के लिए क्या मायने है, किस तरह से वो फैक्टर जो है वो यहाँ पर काम करता हुआ नजर आ रहा है?
देखिए, मैंने एनडीटीवी पे कल भी कहा था कि मार्केट बड़ा इम्पेशेंट होता है, तो वो exit poll के बाद जैसे ही मार्केट खुलेगा, जो आज के दिन खुला है, ट्रेडिंग शुरू हुई है, उसी दिन इम्पैक्ट आएगा। बहुत ज्यादा लोग वेट नहीं करने वाले कि एक्चुअल रिजल्ट्स फोर्थ जून को आए, तो वैसा ही देखने को मिला। अच्छा खासा दोनों सेंसेक्स, निफ्टी दोनों में काफी उछाल देखा गया है। ये काफी फील्ड डे है मार्केट के लिए और एक काफी अच्छी रैली देखने को मिली है। ये एक्सपेक्टेड लाइंस पे है क्योंकि देखिए जो हमारे एग्जिट पोल्स हैं उसमें जो मोस्ट कंजर्वेटिव है वो भी बीजेपी और उनके सहयोगियों को मिलाकर एनडीए को करीब 350 सीट्स की बात कर रहा है। और उसके साथ ही एक और अच्छी न्यूज जो आई है कि जो जीडीपी ग्रोथ रेट है वो 8.2 परसेंट जीडीपी ग्रोथ रेट की बात हो रही है। आरबीआई पॉलिसी इंपेरेटिव्स भी उसमें अपना एक रोल प्ले कर रहे हैं। तो इन सबसे एक बहुत अच्छा एक इन्वेस्टर को कॉन्फिडेंस आया है और, और बिजनेस के लिए सबसे अच्छा ये होता है कि एक पॉलिसी कंटिन्यूटी हो, एक बिजनेस में एक रेगुलेटरी सर्टेनिटी जो दोनों स्टॉक मार्केट के इन्वेस्टर्स हैं और जो मेजर एफडीआई के जो इन्वेस्टर्स हैं, ये दोनों लोग एक रेगुलेटरी सर्टेनिटी एक्सपेक्ट करते हैं। वो सरकार, सेम सरकार के कंटिन्यू करने के लिए सेम लीडरशिप और लार्जली उसी टीम के आगे कंटिन्यू करने से बहुत ही उत्साहित हैं। और जाहिर सी बात है कि ये एक एक बहुत ही आगे जाने वाली बात है। और लोगों का ये भी एक्सपेक्टेशन है, जैसे कि मोदी सरकार ने मोदी टू टू पॉइंट ओ के लास्ट कुछ दिनों में ही अगले पहले सौ दिन की तैयारी शुरू कर दी थी, तो उससे एक मेजर एक्सपेक्टेशन जो मार्केट को ये है कि रिफॉर्म्स में तीव्रता मिलेगी। देखिए, रिफॉर्म्स जो होते हैं वो सबसे ज्यादा होते हैं किसी भी सरकार का, अगर आप देखिए पिछले कई सालों से कच्चा चिट्ठा, चाहे वो नरसिम्हा राव और मनमोहन सिंह की सरकार हो, चाहे वो वाजपेयी जी की सरकार हो, चाहे मोदी गवर्नमेंट को अगर आप देख लीजिए 2014 में जो आई थी, जो शुरू शुरू में जीएसटी रिफॉर्म्स और इंसॉल्वेंसी कोड और ये सब चीजें हुई, वो शुरू में दो साल हो गया, उसके बाद कहीं रिफॉर्म धीमे पड़ जाते हैं। 2019 में अगर देखें तो जैसे शुरुआत हो ही पाई थी, उसके बाद पैंडेमिक आ गया, कोविड आ गया, तो उसकी वजह से थोड़ा गति में धीमी पड़ी। हालांकि सरकार ने उसका वेट नहीं किया और एक फार्मर्स रिफॉर्म जो मुझे लगता है बहुत ही ट्रांसफॉर्मेटिव रिफॉर्म थे, वो बिल्स लाए। अनफॉर्चुनेटली वो पॉलिटिकल रीजंस की वजह से रोल बैक करना पड़ा। तो अब मुझे लगता है ये क्लीन मैंडेट है और थर्ड टाइम मैंडेट है। पंडित नेहरू के बाद किसी प्राइम मिनिस्टर को पहली बार थर्ड टाइम मैंडेट मिला है, क्योंकि बहुत ही मैं तो आशावान हूं कि ये इकोनॉमी के लिए अच्छा होगा। लेकिन सरकार को मुझे लगता है कि जो रिफॉर्म्स की गति है उसमें उस वेलोसिटी को उसमें एक और तीव्रता लाने की जरूरत है। और साथ ही साथ जो भी हम हमने देखा पैंडेमिक के बाद से जिस तरह से जो ग्लोबल सप्लाई चेन्स है वो अपने इन्वेस्टमेंट्स चाइना से हटा नहीं भी रही हैं, तो जो इंक्रीमेंटल इन्वेस्टमेंट्स हैं उनके लिए कोई नई दिशा, नए नए देशों की तलाश है। उसमें भारत को कुछ इन्वेस्टमेंट मिले हमारे पीएलआई पॉलिसी की वजह से और कुछ और की वजह से, लेकिन उसमें और अगर तीव्रता आनी है कि भारत का जो मैन्युफैक्चरिंग जीडीपी है वो पूरे जीडीपी का करीब 20 से 25 परसेंट तक अगर हो जाए तो उसमें बहुत जरूरी है वो सुधार करना और रिफॉर्म्स, जिसकी बिजनेस कम्युनिटी को बहुत ही उम्मीद है।
जी जयंत जी, जिस ग्लोबल फैक्टर की बात आप कर रहे हैं, मैं भी इसी की जिक्र करना चाह रही थी कि विदेशी निवेशकों की अगर हम बात करें तो क्या मोदी सरकार की वापसी के विदेशी निवेशकों के भरोसे को मजबूत करने जैसी उम्मीद है? क्या वो फैक्टर्स होते हैं जो काम कर रहे होते हैं यहाँ पर?
जी, मुझे लगता है अगर आप अप्रैल और मई की शुरुआत अगर देखें तो उसमें एक थोड़ा सा स्टॉक मार्केट को इंडिया में एक सेटबैक हुआ था। उसका एक मेजर रीजन ये भी था, मुझे लगता है कुछ तो चाइनीज वैल्यूएशंस का इशू था, पर वो छोटा था। बड़ा इशू ये था कि जो फॉरेन इन्वेस्टर्स हैं उन्होंने करीब अट्ठाईस हजार करोड़ इंडियन मार्केट से पुल आउट किया था, क्योंकि उन्हें पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी दिख रही थी, तो उससे मार्केट पे कुछ उसका एडवर्स इफेक्ट पड़ा था। मुझे लगता है कि उसमें से बहुत से लोग वापस आएंगे और और बिजनेस के लिए एक अच्छी स्टोरी है, एक अच्छा ग्रोथ है। तो स्टॉक मार्केट इन्वेस्टर्स है वो भी आएंगे, उसके साथ साथ जो जो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट है उसमें भी जो लोग कुछ मुझे मुझे लगा तो मुझे यूएस इंडिया और यूके इंडिया का इसका अच्छा खासा इंसाइट्स हैं, तो जो थोड़े बहुत केसेस जो पाइपलाइन में पड़े थे, जो लोग वेट एंड वॉच कर रहे थे कि नई सरकार आए और शुरू में कुछ अनसर्टेनिटी लग रही थी खासतौर से इंडिया अलायंस बनने के बाद, वो अभी exit poll के नतीजे के हिसाब से वो दूर होती नजर आ रही है। और मुझे लगता है कि एफडीआई में एक और तीव्रता आएगी और जो इंडियन इकोनॉमी के लिए जो ऑलरेडी एक फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी के रूप में उभरी है, मुझे लगता है कि पूरी इसी इसी पाँच साल के टेन्योर के अंदर भारतीय इकोनॉमी सिर्फ परचेजिंग पावर पैरिटी के हिसाब से नहीं, you know हर तरह एब्सोल्यूट टर्म्स में, नॉमिनल जीडीपी के टर्म्स में भी एक थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी के रूप में उभरेगी।
जी। हम्म।
You know I have very very high hopes on that.
बिल्कुल। Jayant ji, आपका लंबा अनुभव है यहाँ पर, आपसे मैं ये भी समझना चाह रही हूँ कि क्योंकि ये रुझान है, अभी नतीजे नतीजों का हमें इंतज़ार करना होगा, लेकिन अगर नतीजे पलटते हैं, अगर अगर नतीजे इस तरह के नहीं आते जैसा कि रुझानों में दिया गया है, तो बाजार को लेकर कहा जाता है कि बहुत ही इम्पेशेंट होता है मार्केट, तो कैसे रिएक्ट करता है मार्केट अगर सरकार बदलती है और इस तरह की कोई अगर स्थिति पैदा होती है तो?
देखिए, सारे एग्जिट पोल्स एक ही दिशा की तरफ बात कर रहे हैं, तो मुझे ये तो नहीं लगता कि बीजेपी और एनडीए पावर में नहीं आएगा। उनका एक्चुअल रिजल्ट जो हो सकता है, हो सकता है उसमें सीट्स कुछ जो एक एवरेज अगर आप 350 पकड़ के चलिए तो उससे कम हो जाए। मुझे मुझे लगता है कि तीन सौ बहत्तर से ऊपर जो भी नंबर होगा इसमें आर्थ, आर्थिक गति में कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। स्टॉक मार्केट का रिएक्शन थोड़ा सा एडवर्स हो सकता है temporarily, not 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 on a long term basis, लेकिन जो एक्चुअल जो as long as they have a majority of their own with NDA partners, तो मुझे लगता है कि उससे आर्थिक गति में कोई uh, कोई uh, खास तब्दीली नहीं होगी और वो कहानी देश की आगे बढ़ती नजर आ रही है। तो स्टॉक मार्केट का देखिए, स्टॉक मार्केट का अपना लॉजिक होता है, वो वो किस तरह से चलता है। वेरी ऑफन लोग कहते हैं कि ये you know basic जो बिजनेस के बेसिक्स होते हैं उससे उससे उतना अलाइन होके नहीं चलता और सेंटिमेंट्स बहुत हाई होते हैं, तो उससे फर्क पड़ सकता है कि अगर मेजोरिटी इतनी ज्यादा ना हो, तीन सौ पचास सीट्स ना क्रॉस कर पाए, तीन सौ से कम रह गई अगर किसी वजह से, तो फर्क पड़ सकता है।
जी। जी।
लेकिन वो आर्थिक गति में जो मुझे लगता है कि लीडरशिप जब यही रहेगी तो उससे कोई विशेष परिवर्तन नहीं होने वाला है। और उस गति में जो
बिल्कुल, क्योंकि जिस तरह से आप कह रहे हैं कि सेंटिमेंट्स यहाँ पर मायने रखते हैं, वो ज़्यादा प्रभावित करते हैं। जयंत जी, एक और हम चीज़ का यहाँ पर जिक्र कर रहे हैं कि किस तरह से जो शेयर थे, जो किन खास कंपनियों के शेयर ने आज उड़ान भरी है, वो भी हम देख लेते हैं। यहाँ पर अदानी पोर्ट्स की अगर हम बात करें तो सोलह सौ इक्कीस रुपये तक आज जो है वो पहुंचा है, दस दशमलव दो एक फीसदी की बढ़ोतरी जो है वो इसमें देखी गई है। पावर ग्रिड कॉर्प की अगर हम बात करें तो तीन सौ अड़तालीस रुपए जो है उसके ऊपर गया है ये और करीब दस फीसदी का उछाल इसमें भी देखा गया है। बीपीसीएल की बात करें तो छह सौ सत्तासी रुपये तक इसका शेयर गया है और आठ दशमलव एक नौ फीसदी तक की बढ़त जो है वो दर्ज की गई है। एनटीपीसी की बात करें तो तीन सौ अट्ठासी रुपये से भी ऊपर गया है, सात दशमलव दो चार फीसदी की बढ़त। और अदानी इंटरप्राइजेस की बात करें तो तीन सात सात चार, तीन हज़ार सात सौ तिरालीस तक ये गया है, यानी कि करीब छः फीसदी से ज़्यादा की बढ़त जो है वो यहाँ पर देखी गई है। और एक चीज़ हम यहाँ पे देखना चाह रहे थे कि अदानी के ग्रुप में काफ़ी हम उछाल जो है हम वो देख रहे हैं। सबसे ज़्यादा जो है अदानी पावर जो है उसमें जयंत जी उछाल देख रहे हैं, वो किस तरह से देख रहे हैं आप? क्योंकि अदानी ग्रीन की अगर हम बात करें तो ऑल टाइम हाई पर अदानी पोर्ट्स के शेयर भी गए हैं।
जी बिल्कुल, देखिए अडानी ग्रुप के और हमारी सरकार के अच्छे संबंध रहे हैं, तो अच्छी रिलेशनशिप है, तो लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे कि अगर ये होगा तो अडानी ग्रुप के ज्यादातर जो लिस्टेड कंपनीज हैं उसमें उसके शेयर्स में इजाफा होगा और वैसे ही देखने को मिला, इसमें मुझे बिल्कुल ताजुब नहीं है। लेकिन अगर आप सेक्टर्स की बात करिए तो ज्यादातर सेक्टर्स में अगर आप देखिए तो बैंकिंग और फाइनेंशियल सर्विसेज है, इसमें मैंने अभी सेक्टर वाइज जो सुबह से हुआ है स्टॉक मार्केट का रिएक्शन सेक्टर वाइज के एनालिसिस नहीं करी है, एब्सोल्यूट टर्म्स में करी है, लेकिन उसमें उम्मीद है बढ़ने की। और इंजीनियरिंग और इंफ्रास्ट्रक्चर, कैपिटल गुड्स, इसमें बहुत बहुत तेजी आने की संभावना है। ऑटोमोबाइल में अगर आप देखिए तो ऑलरेडी हमारे यहाँ जो वेटिंग लिस्ट चल रही है कार, कुछ हायर एंड मॉडल्स में कार्स की और टू व्हीलर्स की, तो ऑटो सेक्टर बहुत वो करेगा, टेलीकॉम करेगा। और एनर्जी की जो आपने बात करी अडानी ग्रुप की कंपनी की और बाकी कंपनियों की, एनटीपीसी की बात करी, ये मुझे लगता है कि एनर्जी सेक्टर में इंडिया में पर कैपिटा एनर्जी कंजम्पशन बढ़ रहा है और अवेलेबिलिटी you know जो जनरेशन है उसमें भी बढ़ रहा है, ट्रांसमिशन और डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क में भी सुधार हो रहा है, और साथ में जो नॉन कन्वेंशनल एनर्जी है, जो ग्रीन एनर्जी है, उस उस क्षेत्र में बहुत आगे उम्मीदें हैं कि अगर भारत को अपना कार्बन फुटप्रिंट कम करना है और क्लाइमेट चैलेंजेस जो हैं हमारे ग्लोबल वार्मिंग जो है उसको एड्रेस करते हुए अगर करना है, तो मुझे लगता है कि हमें मूव अवे करना पड़ेगा कोल बेस्ड थर्मल प्लांट से नॉन कन्वेंशनल सोर्सेज की तरफ, चाहे वो हाइड्रोजन हो, चाहे सोलर हो, चाहे विंड एनर्जी हो, you know चाहे हाइड्रो पावर हो।
बिल्कुल जी
तो उस तो जाहिर सी बात है कि ये नॉन कन्वेंशनल एनर्जी के शेयर्स को में, में काफी इजाफा होगा। और टेलीकॉम एक और दूसरा सेक्टर है जिसमें ये स्विंग होगा।
बिल्कुल जयंत जी, ये भी देखना होगा कि जो जो फैक्टर्स आप बोल रहे हैं, जो जो बातें आप बोल रहे हैं, कल जब नतीजे आएंगे, क्योंकि अब तक ये रुझान के हिसाब से मार्केट ने रिस्पॉन्ड किया है, कल जब नतीजे आएंगे उसके बाद किस तरह के नंबर्स आते हैं और किस तरह की स्थिति पैदा होती है वो देखना भी काफ़ी दिलचस्प होगा। लेकिन जिस तरह से आपने बताया कि एक स्थिर, एक मजबूत सरकार जो है उसका मार्केट के लिए बहुत ज़्यादा मायने रखता है, क्योंकि मार्केट जो है वो सेंटिमेंट्स कई बार ज़्यादा हम देखते हैं कि ड्रिवन होता है, उसका बहुत उससे फ़र्क पड़ता है। बहुत बहुत शुक्रिया जयंत जी इस तमाम जानकारी के लिए आपका।